Hello friends, welcome to Mumma and son team channel. Well आपके बच्चे भी जैसे आ, हर बार हर क्लास में एक्चुअली छोटे बच्चे जब पढ़ना स्टार्ट करते हैं इंग्लिश का रीडिंग, तो वो हमेशा सी वी सी वर्ड से ही उनको पढ़ाना स्टार्ट किया जाता है, जो साउंड वर्ड्स होते हैं। मतलब जैसे बच्चे पढ़ते हैं र, आ, न, तो बच्चे एक एक लेटर के इंडिविजुअल साउंड को पढ़ते हैं और र एन को पढ़ते हैं। तो आपने कभी ऐसा नोटिस किया है कि जब बच्चे दूसरे वर्ड यानी र, then ए, आई और एन, ये फोर लेटर हैं, इसको भी बच्चे ऐसे ही पढ़ते हैं र, ए, ई, न। सो ये वर्ड तो रेन बना, लेकिन जब बच्चे इसको साउंड से पढ़ रहे हैं र, ए, ई, न, तो ये रेन नहीं बन रहा है। या फिर जब बच्चे इस वर्ड को पढ़ते हैं ब, ओ, ए, ट, तो ये ब, ओ, ए, ट करके कुछ बन जाता है, लेकिन ये वर्ड है बोट। तो ऐसा नहीं है कि ये डिफ़िकल्ट वर्ड है और बच्चों को इसको लर्न करना पड़ेगा। इसको पढ़ने के लिए देयर इज़ अ प्रोसेस। जैसे जब बच्चे phonics के थ्रू रीडिंग करते हैं, phonics, phonics इंस्ट्रक्शंस उनको इसीलिए अभी ज़रूरी ज़्यादा है क्योंकि उससे वो ज़्यादा फास्ट रीडिंग करना सीखते हैं। तो phonics में जब हम बच्चों को पढ़ते हैं आफ्टर सी वी सी वर्ड, जब बच्चे सी वी सी वर्ड को और सेंटेंसेस को अच्छे से पढ़ना सीख जाए, तब हम वावल्स के बच्चों को टू साउंड्स इंट्रोड्यूस करते हैं। एक होता है short sound, short vowel sound, और एक होता है लॉन्ग वावल साउंड। जिनके बच्चे अभी रीडिंग सीख रहे हैं, ये वीडियो उनके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। वीडियो को पूरा देखें, आपको बहुत सारी चीज़ों के नॉलेज मिलेगी। आशा कर रही हूँ आपकी काफ़ी हेल्प भी होगी अगर आपके बच्चे छोटे हैं और वो वीडियो और वो, अ, रीडिंग करना सीख रहे हैं। तो देखिए, ये मेरे पास ये फाइव वावल्स हैं। अब इन फाइव वावल्स का मैं शॉर्ट साउंड, मतलब जो सबसे पहले बच्चों को सिखाया जाता है, वह साउंड बताती हूँ। ए जैसे apple, A like elephant, E like igloo, O orange, a umbrella. तो ये बच्चे सीखते हैं और इसके बाद बच्चे three letter word like cup, hut, hop, ये सारे वर्ड्स पढ़ते हैं। फिर हम जब बच्चों को वावल्स के टू साउंड्स हैं एंड उसके लॉन्ग साउंड, एक्चुअली ये लॉन्ग साउंड का मार्क है और ये शॉर्ट साउंड। सो बच्चों को जब हम लॉन्ग साउंड का बताते हैं तो long sound A E I O U in five vowels का क्या होता है, उस वावल का नेम, मतलब इन वावल के नेम ही होते हैं उनके लॉन्ग साउंड। सो बच्चों के लिए ये काफ़ी इजी इसीलिए हो जाता है क्योंकि इसमें कोई साउंड नहीं याद करना पड़ रहा, इसमें हम उनसे उनका नेम पूछते हैं। लाइक ए का नेम ए है, ई आई O U. So कई बार हम वर्ड जब पढ़ते हैं, जैसे मैं आपको पढ़ के बता रही हूँ रेन या फिर काइट, इन वर्ड्स में हमें वावल का नेम ही सुनाई दे रहा है। तो नेक्स्ट प्रोसेस ऐसा ही है, जब बच्चों को दिखाया जाए कि ओके साउंड क्या है वावल का, बच्चे बोलेंगे ओ, एंड नेम क्या है वावल का, बच्चे बोलेंगे ओ। इस तरह से हम जब इनका क्लैरिफिकेशन कर लेंगे, मतलब उनको अच्छे से आ जाएगा सारा कि जब आप नाम पूछो वो वावल का नेम क्या है पूछो, वो ई बताएं, एंड जब वावल का साउंड पूछो, शॉर्ट साउंड पूछो तो वो ए बताएं। उसके बाद देयर आर थ्री और फोर लाइक उन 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 टाइम में ही आपको वावल का लॉन्ग साउंड पढ़ना होता है। जैसे अभी आप लोग, हम लोग मैजिक ई और बाकी का नहीं पढ़ेंगे, अभी हम लोग ये देखेंगे एक प्रोसेस कि कब आप वर्ड के लॉन्ग साउंड से वावल को पढ़ते हैं। तो जैसा मैंने बताया लॉन्ग वावल्स और शॉर्ट वावल मतलब इनके दो साउंड होते हैं, वावल के ही दो साउंड होते हैं। एक साउंड जो कि वो साउंड नाम से जानते हैं, like A E I O U, ये नेम ले रही हूँ मैं तो ये लॉन्ग साउंड। अब जब मैं इनका साउंड बता रही हूँ ए ए एप्पल ए ए एग, तो ये हो जाता है शॉर्ट साउंड। अब आप देखिए कई वर्ड में, जैसे मैंने यहाँ पे रेन लिख के बताया था, रेन, रेन में यहाँ पे two vowels are together, A and I. This is why हम लोग यहाँ पे चेंज करेंगे और अपने पढ़ने के स्टाइल को दूसरा तरीके से पढ़ेंगे। और this is what the children should know once they are completely acquainted with the CVC word. एक बार उनको सीवीसी वर्ड अच्छे से आ जाए, उसके बाद ये वावल्स के लॉन्ग साउंड वाले वर्ड्स भी पढ़ाए जाते हैं, क्योंकि वावल्स के लॉन्ग साउंड के बहुत सारे वर्ड्स उनके कोर्स में और आप उनकी बुक्स में देखेंगे। तो कैसे बच्चों को बताना है ए और आई, जब ये सेपरेट हैं मतलब अलग-अलग हैं किसी भी वर्ड में, तब हम इनका साउंड ही पढ़ रहे हैं। When they are alone in any word like r, an, ran में ऐसे, तब हम इनको अलग-अलग और इनके साउंड से पढ़ रहे हैं। अब जब ये कई बार हाथ मिला लेते हैं, मतलब they become friends and they are together, एक साथ किसी वर्ड में आते हैं, two vowel together, two vowel together. ऐसे कुछ पर्टिकुलर वावल पेयर हैं जो हम बच्चों को लर्न कराते हैं जब हम ये वाला प्रोसेस उनको समझाते हैं कि when two vowels are walking, जब दो वावल एक साथ है तो पहले वाला वावल बात करता है और सेकंड वाला रहता है साइलेंट, वो कुछ नहीं बोलता है। इसीलिए when A and I are together तो ये एक साउंड होगा। क्यों? Because the letter A will only talk, and what he will talk? The A will talk the name. A will tell the name. So what is the name of the vowel A? It's A. So A and I are together, but the sound will be A, क्योंकि I तो साइलेंट है और सिर्फ A जो है वो अपना नाम बता रहा है।
र, ए, न। तो अब इसको कैसे पढ़ना है? इसका साउंड बच्चों ने र पढ़ा, इनको हमको टुगेदर उनको बताना है कि ये दोनों साथ में पढ़ेंगे। आई तो साइलेंट है और ए अपना नेम बोल रहा है, तो बच्चे कैसे पढ़ेंगे? र, ए और फिर न, रेन। Is it? अब मैं एक और वर्ड बताती हूँ। फिर से ए आई टुगेदर है, अब ये फ्रेंड्स है तो इनका एक ही साउंड होगा, ए अपना नेम बोलेगा, आई तो साइलेंट रहेगा, और ल, एल, तो ये बच्चा पढ़ेगा सेल। ये थोड़ा सा टाइम लगता है बच्चों को, क्योंकि जब बच्चे वावल्स के साउंड सीखते हैं तो बच्चे वही साउंड और हर एक वर्ड में अप्लाई करना स्टार्ट करते हैं, बट धीरे धीरे जब आप थोड़ी सी प्रैक्टिस उनको कराएंगे तो उनको समझ में आ जाएगा। जो वावल पेयर होते हैं जैसे ए आई, ए का साउंड, डबल ई, ई का साउंड, आई ई, आई का sound, O A, O sound, U E, U का साउंड। जो सेकंड वाला वावल है वो साइलेंट है, वो कुछ बात नहीं कर रहा है, वो साइलेंट है। ये वावल पेयर हम बच्चों को लर्न कराते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये सारे वावल पेयर दे दूंगी। हालांकि ऐसे और भी जगह होती हैं, और भी जगह पे आपको वावल के लॉन्ग साउंड से ही पढ़ना होता है, लेकिन वो एक अलग टॉपिक में आ जाता है। पहले जब हम फाइव वावल्स के लॉन्ग वावल्स का साउंड उनको सिखाते हैं तो हम यही वाले पैटर्न उनको लर्न कराते हैं। A I, double E, I E, O A, U E. यही पांचों उनको लर्न कराया जाता है कि A is a friend of I, E is a friend of E, I is a friend of E, O is a friend of A, U is a friend of E. और जो फर्स्ट वाला है वो अपना नेम बोल रहा है, ए ई आई ओ यू। तो इसी तरह से आप देखेंगे तो मैं आपको कुछ वर्ड्स भी दिखाती हूँ जिनसे कि आपको बहुत ईजी लगेगा और बच्चों के लिए ये पढ़ना बहुत ईजी हो जाता है जब बच्चे उन दोनों का पढ़ते हैं। Like A I together, so M L, mail. और बच्चों को जब हम रीडिंग करना सिखाते हैं कोई भी बड़ा वर्ड, तो हमेशा कोशिश कीजिए कि उनको ऐसे साउंड के थ्रू बताइए, like this is one sound. तो जैसे हम लोग phonics में डॉट्स का यूज़ करते हैं, फिर ये ए आई, तो ये एक साउंड है, मतलब वो बच्चा जब एक डॉट देखेगा तो ऑटोमेटिकली माइंड में आएगा कि अच्छा मुझे तो एक रूल अप्लाई करना है और ये ए साउंड बताना है इसको। फिर एन, सो एम ए और ये, तो थ्री साउंड में बच्चा ये वर्ड को पढ़ लेगा। इस तरह से बच्चों को पढ़ने में इजी होता है। प, ए, ंट, पेंट।
स्न एल, स्नेल। तो ऐसे कई सारे वर्कशीट्स होते हैं जहाँ पे ऐसे कुछ वर्ड्स दे सकते हैं और आप बोल सकते हैं कि ए आई को सर्कल करो, ऐसे करके सर्कल करो जितने भी हैं, तो धीरे धीरे बच्चों को वो फिर लर्न होते हैं। ये जैसे डबल ई है, ट्र ई, फर्स्ट वावल ई बोलेगा नेम और सेकेंड वाला जो ई है वो साइलेंट रहेगा। सो ट्र ई, छ ईस, ख ऑफी। तो इस तरह से ई के भी कई सारे वर्ड हैं। आप देखेंगे आई ई, सो आई ई वाले ये वाले वर्ड्स हैं जो कि वावल पेयर हैं एक्चुअली। लॉन्ग आई के तो और भी पैटर्न्स हैं, मैं वावल पेयर वाले पैटर्न बता रही हूँ। ल आई लाई, टाई, फ्राइड, फ्राइड, फ्ल आइस, फ्राई, इस तरह से। फिर कुछ और भी आप देखिए, जैसे मैंने A I E E O A U E I E, A I E E O A U E I E बताया। इसमें आप देखिए ओ ए टुगेदर, सुबह ओ, ये वाला ए साइलेंट हो गया और ओ क्या बोल रहा है, अपना नेम बोल रहा है। सुबह ओ बोट हो गया, ट ओ स्ट टोस्ट हो गया। यहाँ पे जो मेरे पास बच्चे आते हैं वो लोग थोड़ा समझ जाते हैं क्योंकि मैंने पहले से ये प्रोसेस किया हुआ है डॉट्स वाला, इसीलिए मैंने पूरे में सब में डॉट नहीं डाला है, मैंने सिर्फ ओ ए में डॉट डाला है ताकि उनको ये याद रहे कि हमको एक साथ ही पढ़ना है, एक sound. So O will say the name and A will be quiet. O O O O, इस तरह से ये भी ओ ओ ओ ओ। सो बच्चों को काफ़ी इजीली ये वाले वर्ड्स फिर लर्न हो जाते हैं और समझ में आ जाते हैं। वावल पेयर उनको बताना बहुत ज़रूरी है once they are very much thorough with the C V C word. एक बार सी वी सी वर्ड आ जाए तो लॉन्ग वावल के और भी पेयर्स होते हैं, बट जो सबसे पहले आप बताएंगे उनको वो आता है यही लॉन्ग वावल के, लॉन्ग वावल के जो पैटर्न्स हैं, मतलब A I together, double E together, I E together, O A together, U E together. और आप ऐसे बहुत सारे वर्ड्स उनको दे सकते हैं जिनमें कि आप ये वर्ड देखेंगे, ये टू लेटर्स साथ में देखेंगे और उनकी बुक्स में से ही आप ढूंढ पाएंगे। इतने सारे वर्ड्स उनकी बुक्स में ही होते हैं, ग्रेड वन में, टू में, थ्री में, तो ये वाले वर्ड्स बहुत होते हैं। तो ये बच्चों को सिखाइए और आप देखेंगे कि आपके बच्चे इसको र ए ई न नहीं पढ़ के र एन पढ़ रहे हैं। आशा कर रही हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अगर आपको थोड़ा भी अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों से भी शेयर कीजिए ताकि जो जो बच्चों को घर पे बैठ कर रीडिंग करा रहे हैं वो ये छोटी-छोटी हेल्प से पढ़ सकें। और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Till the time, take care, bye bye.